अगर दोस्तों आप भी Aadhar Card में मोबाइल नंबर रजिस्टर करना चाहते हैं या फिर अपडेट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आज मैं आपको बताऊंगा Aadhar Card में आप घर बैठे मोबाइल नंबर रजिस्टर या फिर अपडेट कैसे करेंगे, इसका कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों घर बैठे Aadhar Card में मोबाइल नंबर रजिस्टर या फिर अपडेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना होगा पोस्ट इन्फो। इस प्रकार से आपको पोस्ट इन्फो टाइप करना है। इसके बाद आपको सर्च करना है, जिसके बाद आपके सामने पोस्ट इन्फो एप्लीकेशन आ जाएगी। इसे आपको यहाँ से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन को यहाँ से ओपन कर लेना है। इसके बाद आपसे कुछ परमिशंस पूछी जाएंगी, तो यहाँ पर आपको सभी परमिशंस को यहाँ से अलाउ कर देना है। इसके बाद यह एप्लीकेशन आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको बहुत सारी सर्विसेज देखने को मिलेगी। आपको सबसे ऊपर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सर्विस रिक्वेस्ट। आपको सर्विस रिक्वेस्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करनी होगी, जैसे कि सबसे ऊपर आपको नेम, यानी कि जो आपका Aadhar Card में आपका नाम है वह नाम आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके नीचे आपको एड्रेस, जो आपके Aadhar Card में आपका एड्रेस है वह एड्रेस आपको यहाँ पर भर देना है। इसके नीचे आपको अपना पिन कोड, यानी कि आपके जो एरिया का पिन कोड नंबर है वह पिन कोड नंबर आपको यहाँ पर भरना है। इसके नीचे आपको ईमेल एड्रेस, जो आपकी ईमेल आईडी है वह आपको यहाँ पर भरनी है। इसके नीचे जो मोबाइल नंबर आप अपडेट या फिर लिंक करना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर भरना है। इसके नीचे आपको सेलेक्ट सर्विसेज के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको I P P B Aadhaar services का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको I P P B Aadhaar services के ऑप्शन को यहाँ से सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको नीचे आना है, दोबारा आपको यहाँ पर नीचे सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको नीचे यहाँ पर U I D A I mobile email to Aadhaar linking update इस ऑप्शन को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद आपको रिक्वेस्ट ओ टी पी का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट ओ टी पी पर क्लिक करना है। इसके बाद आपने जो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर भरते हैं उस पर एक ओ टी पी आएगा, वह ओ टी पी आपको भरना है। ओ टी पी भरने के बाद आपको नीचे कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपकी रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगी सक्सेसफुली और आपको ऐसा मैसेज देखने को मिलेगा, request submitted successfully, request reference number आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको जो रेफरेंस नंबर देखने को मिलते हैं इन्हें आपको नोट कर लेना है या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और इसके बाद आप इसका स्टेटस भी ट्रैक कर सकते हैं। तो आपको ये जो रेफरेंस नंबर देखने को मिलते हैं इन्हें आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है। इसके बाद आपको सबसे ऊपर Click to track your request का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको इस बॉक्स के अंदर अपना रेफरेंस नंबर भरना है और इसके नीचे आपको फेच का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपका स्टेटस आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना ऑफिस एड्रेस देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ यहाँ पर आपको अपना स्टेटस देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको यहाँ पर पेंडिंग देखने को मिलेगा। दोस्तों दो से तीन दिन बाद आपकी पेंडिंग यहाँ से क्लियर हो जाएगी, जिसके बाद आपको यहाँ पर कमेंट्स भी देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों इतना करने के बाद आप मान के चलिए दस से पंद्रह दिनों के बाद इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक द्वारा आपके एड्रेस पर एक एजेंट भेजा जाएगा, जिसके द्वारा आपके डॉक्यूमेंट को वेरीफाई किया जाएगा, आपके Aadhar card को वेरीफाई किया जाएगा, जिसके बाद एजेंट द्वारा आपके Aadhar card में आपके मोबाइल नंबर को अपडेट या फिर लिंक कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप घर बैठे अपने Aadhar card में मोबाइल नंबर को अपडेट या फिर लिंक करवा सकते हैं। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।